हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप बहुत ही मस्त होंगे। तो चलिए दोस्तों, teen Patti के रूल्स हम बता देते हैं। देखिए छह रूल्स बहुत ही ज़बरदस्त रूल्स हैं। इस नियम का पालन करेंगे तो आपको कोई हरा नहीं सकता, आप हर जगह बाजी मार जाएंगे, कसिनो में, क्लब में। तो देखिए सबसे पहले क्या रूल्स हैं, क्या नियम है। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे Trail या सेट कैसे बनाया जाता है। उसके बाद हम बताएंगे प्योर Sequence. तीसरे नंबर पर बताएंगे Sequence कैसे बनाया जाता है। चौथे नंबर पर बताएंगे आपको कलर कैसे बनाया जाता है। पांचवें नंबर पर बताएंगे प्योर कैसे बनाया जाता है और छठवें नंबर पर High Card. तो please video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो सबसे पहले आइए देखिए हम आपको बताते हैं teen Patti का Trail और सबसे बड़ी पत्ती क्या होती है। तो please video को last तक देखिए। तो आइए दोस्तों, तो ध्यान दीजिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक मिनट बारीकी से समझिएगा दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो देखिए यहाँ पे आप एक कॉपी पेन लेके लिख सकते हैं, आपको अगर जो समझ में नहीं आ रहा है तो बारीकी से समझ के अपने कॉपी पेन पे लिख सकते हैं। देखिए सबसे पहले हम आपको बताएंगे Trail या सेट। तो सबसे बड़ी पत्ती हमारी होती है इक्का का Trail. अगर जो आपके पास इक्का का Trail है तो आपको बैठना नहीं है, काउंटर पे काउंटर मारता है जो, आपको चाल पे चाल मारना है, क्योंकि आप ही जीतेंगे, आपको कोई हरा नहीं सकता। तो दोस्तों ध्यान दीजिए, सबसे बड़ी पत्ती होती है ताश की गड्डियों में इक्का का Trail, इसे आप आपको कोई हरा नहीं सकता। तो अब इसके बाद हम देखिए आपको बताते हैं इससे छोटी पत्ती आपकी क्या होती है। इससे छोटी पत्ती होती है बादशाह का Trail. यहाँ पे ध्यान दीजिए, तो इससे छोटी पत्ती होती है बादशाह का Trail, देख लीजिए यहाँ पे इक्का का Trail सबसे बड़ी पत्ती होती है, उसके बाद होती है बादशाह का Trail. फर्स्ट नंबर पे हम बता रहे हैं, पहला ट्रिक है। तो पहला हमारा बादशाह का इक्का का Trail, दूसरे नंबर पे बादशाह का Trail, और इसके बाद सबसे छोटी पत्ती हमारी जो होती है वो दुक्की की Trail मानी जाती है। दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ पे जो सबसे छोटी पत्ती है वो हमारी दुक्की की Trail होती है। अब देखिए आपको हम पहली ट्रिक बता दिए हैं, पहला ऑप्शन, पहला रूल्स, पहला नियम बता दिए हैं कि Trail या सेट कैसे बनाया जाता है। तो आप इसको सेट भी कह सकते हैं, Trail भी कह सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे दूसरे नंबर पे क्या है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, प्योर Sequence. तो आप teen Patti khelate hai तो आपके पास पत्ती आती है तो प्योर Sequence किस तरह आप जान सकते हैं, पहचान सकते हैं और प्योर Sequence कैसे बनाया जाता है। तो please video को last तक देखिए। तो आपको देखिए यहाँ पे, तो देख लीजिए यहाँ पे दोस्तों, बारीकी से समझिएगा दोस्तों, क्योंकि वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो देखिए यहाँ पे, ये देखिए, ये आप देख सकते हैं इक्का का चिड़ी है, बादशाह जो है चीड़ का है और बेगी भी हमारा चीड़ का है। ये हमारा क्या होता है, प्योर Sequence. अगर जो आप teen Patti खेल रहे हैं तो अगर जो आपके पास ऐसी पत्तियां आ जाती हैं तो समझ लीजिए आप बाजी मार लेंगे, आप जीत जाएंगे। चाल पे चाल चलना है, आपको बैठना नहीं है। Trail से नहीं, Trail आपको हरा सकता है, लेकिन उससे जो छोटी पत्तियां है उससे आप जीत सकते हैं। तो ये आपका हो जाता है प्योर Sequence. यहाँ पे देखिए इक्का बादशाह और बेगम, ये तीनों एक ही कलर का है, चीड़ का है, तो इसे हम प्योर Sequence कहते हैं। अगर जो इसमें कोई भी पत्ती, ये देखिए अगर जो ईंट का आ जाता है या पान का आ जाता है, चेंज हो जाता है, तो ये हमारा प्योर Sequence नहीं होगा और ये क्रम वाइज रहेगा और एक ही कलर का रहेगा, तो ये हमारा प्योर Sequence माना जाएगा दोस्तों। अब देखिए हमारा दूसरा ट्रिक आपको हम बता दिए, तीसरा ट्रिक आपको बताएंगे। तीसरा रूल्स क्या है, Sequence. तो please video को एंड तक देखिए। तो हमारा देखिए तीसरा है Sequence, ये हमारा Sequence हो गया। यहाँ पे देख लीजिए, ये हमारा हुकुम का इक्का रहेगा और जो बेगी और बादशाह है वो दूसरे कलर का रहेगा, यानी ईंट का और पान का। अब देखिए यहाँ पे तीनों क्रम है, लेकिन इनमें कलर जो है अलग-अलग कलर का है। हुकुम का है, ईंट का है और ये पान का है। तो हमारा क्या हो गया, Sequence. इसे हम Sequence मानेंगे। मान लीजिए अगर जो आप ऐसा करते हैं, आपका आपके पास ऐसी पत्ती आ जाती है तो ये आपका Sequence बन जाएगा। आप प्योर Sequence नहीं बना सकते। आपको प्योर Sequence बनाने के लिए जैसे हम पहले दिखाए वो हमारा प्योर Sequence है और ये हमारा Sequence है। अब आपका आ जाता है दोस्तों कलर। तो देखिए यहाँ पे कलर, आप देख लीजिए कलर। तो दोस्तों जिनको नहीं समझ में आता होगा वो बारीकी से समझेंगे तो पूरी वीडियो समझ में आ जाएगी कि कलर और हाई से कार्ड कैसे बनाए जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको हम बताएंगे कलर। जैसे मान लीजिए आप teen Patti खेल रहे हैं तो आपके पास कुछ भी पत्ती नहीं लगता है, अगर जो teen Patti का कलर आ जाता है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे नाला, छक्का और दाला, यहाँ पे देखिए क्रम वाइज नहीं है क्योंकि ये नौ छः टेन है, तो लेकिन ये तीनों एक ही कलर का है, तो ये हमारा कलर हो गया। तो इसे हम क्या बोलते हैं, कलर। तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिए, कॉपी पे आपको जो लिख के हम दिखाए हैं आपको, हम यहाँ पे चौथे नंबर पे है कलर। अब पांचवें नंबर पे हमारा आ गया है, पांचवा ट्रिक है Pair. Pair आप जान लीजिए कैसे बनता है। अब हम आपको बताएंगे Pair. देखिए आप Pair को सेट भी कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे है, देख लीजिए, देखिए ये गुल्लू का जुट है और यहाँ पे एक नहला की पत्ती है, ठीक है ना दोस्तों। तो इसको हम जुट भी कहते हैं। देखिए कोई भी पत्ती हो हमारा एक्का का हो बादशाह का हो, तो इसको हम जुट भी कहते हैं, यानी दो पत्ती एक कलर का हो और एक पत्ती अलग हो तो इसे हम जुट भी कहते हैं और हम सेट भी कह लेते हैं। तो देखिए हमारा पांचवें नंबर पे हमारा सेट हो गया। अब छठे नंबर पे क्या बचा, High Card. तो दोस्तों आप लोग please video को स्किप नहीं करिएगा और लास्ट में ये देख लीजिए High Card क्या होता है वो जान लीजिए। देखिए यहाँ पे हम आपको बताते हैं High Card. जैसे मान लीजिए दोस्तों ये हो गया आपका, क्या हो गया, यहाँ पे ध्यान दीजिए, जैसे मान लीजिए आप teen Patti खेल रहे हैं, अगर जो आपके पास कोई पत्ती नहीं लग रहा है, कोई अच्छा सा पत्ती नहीं है, अगर जो ऐसी पत्तियां आ जा रही हैं, जैसे देखिए इक्का, नाला और पंजी, तो क्या है ये हमारा High Card हो गया, यानी नाला, पंजी, इसमें सबसे बड़ा क्या है इक्का, तो ये हमारा High Card यानी बेस हो गया, इसे हम High Card बोलते हैं। अब दूसरा देख लीजिए High Card किस तरह होता है। जैसे मान लीजिए कोई भी पत्ती है, उसमें एक हमारा पत्ती लग गया है, तो उसे हम High Card बोल देंगे। जो बड़ी पत्ती हो सब पत्तियों में, जैसे मान लीजिए ये है, जैसे देखिए क्या है, बेगम है, बेगी और दुक्की और अट्ठा, तो दोस्तों ये हमारा High Card है, ठीक है। और अब देखिए हम आपको खेल के बता रहे हैं teen Patti का तरीका, रूल्स किस तरह। अभी तो आपने जाना, देखिए सबसे पहले आप जान गए तिरेल, तिरेल एसेट कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे आप जान गए प्योर Sequence किसे कहते हैं। तीसरे नंबर पे आप जान गए Sequence किसे कहा जाता है। और चौथे नंबर पे कलर बनाना जान गए। पांचवें नंबर पे Pair जान गए और छठे नंबर पे High Card जान गए। अब इसको हम थोड़ा सा एग्जाम्पल में प्रैक्टिकल करके आपको दिखाते हैं कि कौन सा पत्ती क्या बन रहा है। तो please video को लाइक करिएगा और स्किप नहीं करिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हम प्रैक्टिकल आपको दिखाते हैं कि teen Patti kaise khela जाता है। आप teen Patti दो लोगों के, चार लोगों के, पांच लोगों के, आठ लोगों के बीच में भी खेल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम दो लोगों के बीच में आपको teen Patti खेल के दिखाते हैं। और इनमें से देखिएगा छः रूल्स हैं, जो छः नियम है, कौन सा कार्ड लगता है वो आपको सीख, आपको हम बताएंगे, वो आप सीख लीजिएगा ध्यान से। तो देखिए यहाँ पे हम पत्ती फेंट लेते हैं, ठीक है, जितना चाहे उतना फेंट लेंगे दोस्तों। अब यहाँ सामने वाला जो बंदा बैठा रहा था उससे पत्ती हम कटवा लेते हैं, ऐसे पत्ती काट लेगा, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए पत्ती रख दीजिए। अब यहाँ पे teen Patti की चाल है जो खेलना है, तो देखिए एक दो, देखिए यहाँ पे teen Patti हो गई, ठीक है। अब देखना ये है दोस्तों, यहाँ पे जो छह रूल्स हम बताए हैं, छह नियम आपको बताए हैं, तो देखिए कि इसमें से कौन सा रूल्स और कौन सा नियम आपको देखने को मिल रहा है। तो बहुत ही बढ़िया ट्रिक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे दहला है, पंजी है और नाला है। तो दोस्तों ये क्या है, हमारा High Card है। ये क्या हमारा High Card, ये हमारे High Card में चला गया। अब देखते हैं सामने वाले की पत्ती क्या लगी है। देखिए इसमें भी एक पत्ती बड़ी है, यानी गुल्लू, यानी इन पत्तियों में जो बेस पत्ती है, कोई खास तो पत्ती है नहीं, लेकिन बड़ी पत्ती है। इसमें बड़ी पत्ती दहला है, इसमें बड़ी पत्ती गुल्लू है। तो ये भी हमारा High Card हो गया और ये भी हमारा High Card हो गया। और देखिए दोस्तों, लेकिन इससे ये पत्ती जीत रहा। और एक बात और हम आपको एक बार और करके दिखा देते हैं। अभी तो आप High Card जाने, अभी पांच नियम बाकी हैं, लेकिन हम पूरा बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा दोस्तों। एक बार हम आपको और बता दे रहे हैं, देखिए, ठीक है, ये पत्ती हो गया, बंदा सामने से काट लिया ऐसे। अब देखिए यहाँ पे वन टू थ्री थ्री। अब देखिए यहाँ पे ये देखिए तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है और हो रही है। तो देखिए बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है, बहुत ही ज़बरदस्त नियम है। प्लीज़ इसको फॉलो करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। देखिए इसके पहले आपका क्या था, High Card. अब देखिए हमारा बादशाह तक कलर हो गया। ये तीनों पत्तियां क्या है, एक समान है, यानी ईंट का है, पंजी, बेगम और बादशाह, ये हमारा कलर में चला गया, ठीक है। और इन बंदे का जो पत्ती है ये देखिए अट्ठा नाला और बेगी है, तो ये High Card में चला गया। तो दोस्तों आपको यही बारीकी से समझना, हम बहुत बड़ा पत्ती बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, आप लोग सोचेंगे कि बहुत बड़ा वीडियो हो गया। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और I hope ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। लेकिन दोस्तों आप इतना तो ज़रूर समझ गए होंगे कि Trail किस तरह बनाया जाता है, प्योर Sequence किस तरह बनाया जाता है, Sequence किस तरह, कलर किस तरह, पेयर और High Card. तो दोस्तों हम आपको एग्जाम्पल में करके भी दिखाएं, High Card भी करके दिखाएं और कलर भी करके दिखाएं। और आप लोग कमेंट करेंगे तो हम बारी बारी से पांचों रूल्स, छह रूल्स आपको एक एक करके दिखाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा और अधिक से अधिक लोगों में शेयर करके, और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।